नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्रीय कर्मचारी एवं अधिकारी परिसंघ ने पीएम मोदी को लिखा पत्र। केंद्रीय कर्मचारी एवं अधिकारी परिसंघ ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा। परिसंघ के अध्यक्ष डॉक्टर सहदेव राम ने पत्र में कहा है कि केंद्र सरकार के कर्मचारियों को 4 जनवरी 2020 से देय महंगाई भत्ते और केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों को महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्त भी 4 जनवरी 2020 से भुगतान पर रोक लगाई गई है। जब ये फैसला लिया गया उस वक्त पूरा देश महामारी से त्रस्त था। देश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी, फिर भी आपने चुनौतियों का सामना करते हुए देश के नागरिकों को हर संभव सहयोग दिया और महामारी को नियंत्रण करने में सफलता हासिल किया। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण जम्मू कश्मीर सहित उत्तर पश्चिम इलाके में भारी बर्फबारी होने तथा हवा का रुख दक्षिण पूर्व की तरफ रहने के कारण झारखंड के कई जिलों में ठंड बढ़ गई है। बता दें, राजधानी और आसपास के इलाकों में अगले दो से तीन दिनों तक न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने की संभावना है। रांची स्थित केंद्रीय मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार इस दौरान सुबह में कोहरा व धुंध तथा दिन में आसमान साफ रहने की संभावना है। वहीं सत्रह अठारह जनवरी से न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की संभावना है। पारा शिक्षक का पारा गरम, बिना स्थायी किए कोई चारा नहीं। अस्थायीकरण की मांग को लेकर आंदोलनरत पारा शिक्षकों की शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ हुई वार्ता किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी। मंत्री मिथिलेश ठाकुर के प्रयास से प्रोजेक्ट भवन में एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल के साथ हुई वार्ता के क्रम में मुख्यमंत्री ने स्थायीकरण को लेकर नियमावली को अंतिम रूप देने का हवाला देते हुए पारा शिक्षकों से कुछ समय और मांगा। उन्होंने कहा कि उनकी सभी समस्याओं का निदान किया जाएगा। उन्होंने मंगलवार को इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के पदाधिकारियों के साथ बात करने की भी बात कही है। राम मंदिर निर्माण के लिए राज्यपाल ने दी इक्यावन हजार की सहयोग राशि। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने श्री राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के लिए इक्यावन हजार एक रुपये की सहयोग राशि प्रदान की। इसी के साथ मंदिर निर्माण के लिए शुक्रवार को झारखंड में निधि समर्पण अभियान की शुरुआत हो गई। बता दें, राज्यपाल ने निधि समर्पण अभियान के तहत यह राशि चेक के रूप में उनसे राजभवन मिलने पहुंचे विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय उपाध्यक्ष जगन्नाथ शाही को सौंपी। झारखंड हाईकोर्ट ने हेमंत सरकार से कहा, सिर्फ प्लान बनाने से नहीं चलेगा काम। राज्य में गुटखा बिक्री पर राज्य सरकार द्वारा दाखिल शपथ पत्र पर झारखंड हाई कोर्ट ने कहा कि सिर्फ प्लान बनाने से काम नहीं चलेगा, काम दिखना भी चाहिए। हाई कोर्ट ने यह मौखिक टिप्पणी तब की जब राज्य सरकार की ओर से कहा गया कि राज्य में गुटखा की बिक्री पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने के लिए सरकार रोड मैप तैयार कर रही है।
सरकार ने बानवे सौ चालीस शिक्षकों के वेतन पर लगाई रोक। राज्य के प्रत्येक जिले में हाई व प्लस टू स्कूलों के सैकड़ों शिक्षक ई विद्यावाहिनी पर उपस्थिति नहीं बना रहे हैं। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा उपस्थिति बनाने के बार बार निर्देश देने के बावजूद यह स्थिति है। समीक्षा में यह बात सामने आई है कि विभिन्न जिलों के बानवे सौ चालीस शिक्षकों ने 20 दिसंबर 2020 के बाद एक दिन भी उपस्थिति नहीं बनाई। उपस्थिति नहीं बनाने वाले सभी शिक्षकों के वेतन पर रोक लगा दी गई है। सड़कों पर गुंडागर्दी करने वालों का हाथ पांव नहीं तोड़ेंगे तो क्या फूल माला पहनाएँगे डीजीपी। प्रदेश की विधि व्यवस्था पर राज्य के प्रभारी डीजीपी एमवी राव ने शुक्रवार को पुलिस मुख्यालय में प्रेस वार्ता में कहा कि झारखंड पुलिस पूरी ज़िम्मेदारी के साथ अपना काम कर रही है, कहीं कोई समस्या नहीं है। उन्होंने कहा कि अपराध खत्म करने की मांग की आड़ में आइडियोलॉजी को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। पुलिस को अपराध के बाद समय मिलना चाहिए, नहीं कि घटना के बाद पुलिस पर पथराव करना चाहिए। यह कुकृत्य करने के बराबर है। प्रभारी डीजीपी ने कहा कि सिर कटे शव की बरामदगी मामले के बाद जिस तरह से मुख्यमंत्री के काफिले को निशाना में बनाया गया, वह कहीं से भी उचित नहीं था। नई मतदाता सूची जारी। झारखंड में नई वोटर लिस्ट जारी कर दी गई है। बता दें, शुक्रवार को मतदाता सूची पुनरीक्षण के बाद नई मतदाता सूची का प्रकाशन किया गया है। इसमें तमाम आपत्तियों का निराकरण कर लिया गया है। बता दें, अभी झारखंड में आने वाले दिनों में पंचायत चुनाव होना है। ऐसे में वोटर लिस्ट को लेकर मतदाताओं में खासी उत्सुकता है। चुनाव आयोग की ओर से जारी की गई इस मतदाता सूची के अनुसार पिछली जनगणना में राज्य का लिंग अनुपात नौ सौ सैंतालीस बताया गया है, जबकि वर्तमान निर्वाचन नियमावली के अनुसार राज्य का लिंग अनुपात नौ सौ इकतीस दर्शाया गया है। बता दें, नई मतदाता सूची के अनुसार राज्य में कुल मतदाताओं की संख्या दो करोड़ पैंतीस लाख उनचालीस हजार तीन सौ अट्ठाईस है। झारखंड में छियानवे नए मरीज मिले हैं, जो रांची से तैंतीस, बोकारो छः, चतरा एक, धनबाद सात, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम सत्रह, गढ़वा एक, गोड्डा एक, गुमला चार, हजारीबाग छः, लातेहार एक, लोहरदगा दो, पलामू ग्यारह, सरायकेला एक, पश्चिमी सिंहभूम से चार मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में रांची जिला से एक मरीज की मौत हुई है। वहीं कुल मौत की संख्या एक हज़ार उनचास है। कुल एक्टिव केस बारह सौ नवासी है। भारत में पंद्रह हज़ार एक सौ इक्यावन नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख बावन हज़ार एक सौ तीस है। वहीं एक्टिव केस की बात करें तो दो लाख आठ हज़ार दो सौ इकसठ है। होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागृह में बंद हत्या के कैदी शहनवाज हुसैन के पास से जेल प्रशासन ने शुक्रवार को एक मोबाइल और सिम कार्ड बरामद किए हैं। बता दें, इस मामले में जेल प्रशासन ने ड्यूटी पर तैनात सिपाही विद्या प्रसाद सिंह और राजेश सिंह को भी दोषी मानते हुए इसके अलावा शहनवाज के खिलाफ खेलगांव थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। जेल अधीक्षक ने बताया कि शहनवाज को सेल में बंद किया गया है। सुबह चेकिंग के वक्त वह फोन पर बात करते दिखा।
राज्य में बढ़ते साइबर अपराध पर हाई कोर्ट सख्त। राज्य में साइबर अपराध की बढ़ती घटना और अपराधियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई नहीं होने पर हाई कोर्ट ने कड़ा रुख अपनाया है। बता दें, शुक्रवार को एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने झारखंड सरकार को विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। अदालत ने प्रवर्तन निदेशालय और आयकर विभाग को भी प्रतिवादी मानते हुए दोनों से 29 जनवरी तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बीएसएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी, फर्जी आईजी गिरफ्तार। बोकारो में बीएसएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर लाखों की ठगी करने के आरोपी को पुलिस ने बड़े ही नाटकीय अंदाज में गिरफ्तार किया है। बता दें, कुरियर एजेंट बनकर पुलिस बिहार के भागलपुर पहुंची और आरोपी को धर दबोचा। आरोपी मानव राज शर्मा खुद को बीएसएफ का अधिकारी बताकर नौकरी देने के नाम पर युवाओं से रुपए ऐंठता था। 21 जनवरी से फिजिकल कोर्ट में होगी सुनवाई। हाई कोर्ट की ओर से एसओपी जारी किए जाने के बाद रांची सिविल कोर्ट में 21 जनवरी से फिजिकल कोर्ट में सुनवाई का निर्णय लिया गया है। बता दें, फिलहाल रांची में एक चौथाई अदालतें फिजिकल मोड में काम करेगी, जबकि बाकी अदालतों में वर्चुअल माध्यम से ही मुकदमों की सुनवाई की जाएगी। इस निर्णय से रांची सिविल कोर्ट के वकीलों में खुशी की लहर है। करीब नौ महीने बाद एक बार फिर रेगुलर कोर्ट में सुनवाई शुरू होने से उनमें काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। टी शर्ट और टॉफी किट घोटाला पर हाई कोर्ट। रघुवर सरकार के कार्यकाल में 2016 में झारखंड स्थापना दिवस पर टी शर्ट और टॉफी किट वितरण मामले में गड़बड़ी के मामले पर हाई कोर्ट ने सरकार से विस्तृत जवाब तलब किया है। बता दें, पंकज यादव की जनहित याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को महालेखाकार की रिपोर्ट के आलोक में उनतीस जनवरी तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। दीदी बाड़ी लोगों को उचित पोषण उपलब्ध कराने की दिशा में मील का पत्थर। खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने शुक्रवार को अपने कार्यालय कक्ष में समाज कल्याण विभाग के कार्यों की समीक्षा की। बैठक में उपायुक्त ने कहा कि दीदी बाड़ी योजना ग्रामीण इलाकों के लोगों को उचित पोषण उपलब्ध कराने की दिशा में मील का पत्थर सिद्ध होगी। उन्होंने सभी प्रखंड बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि सभी आंगनबाड़ी केंद्र पर पोषण वाटिका स्थापित करें। जस्टिस फॉर निर्भया कैंपेन चलाने वालों को पुलिस भेजेगी नोटिस। डीजीपी डीजीपी एमवी राव ने कहा कि झारखंड पुलिस राज्य में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कृत संकल्पित है। उन्होंने कहा कि ओरमांझी हत्याकांड को लेकर सोशल मीडिया में justice for Nirbhaya of Ranchi campaign चलाने वाले को झारखंड पुलिस नोटिस भेजेगी। ऐसे लोगों से पूछा जाएगा कि उन्हें यह जानकारी कैसे और कहां से मिली कि जिस युवती की सिर कटी लाश ओरमांझी में मिली थी उसके साथ गैंगरेप हुआ था। डीजीपी एमवी राव शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे।
प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना से लाभुकों को करे लाभान्वित। पलामू उपायुक्त। प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना से गर्भवती महिलाओं को लाभान्वित करे। इस योजना को लेकर महिलाओं में जागरूकता लाए और उसका लाभ प्रदान देना सुनिश्चित कराए। यह बातें उपायुक्त शशि रंजन ने कही। वे समाहरणालय सभागार में आयोजित जिला स्तरीय स्टीयरिंग एवं अनुश्रवण समिति की बैठक में बोल रहे थे। पलामू उपायुक्त ने कहा कि पहले माह में ही गर्भवती महिला का पंजीकरण एवं एएनसी सुनिश्चित कराएँ। झारखंड संविदा कर्मी जल्द बहाल होंगे। पंचायती राज विभाग ने चौदहवें वित्त आयोग के लिए संविदा पर रखे गए कर्मियों को बहाल करने के मामले में संहिता आगे बढ़ा दी है। उम्मीद है कि जल्द ही इस पर निर्णय ले लिया जाएगा। प्रयास किया जा रहा है कि जितने कर्मी चौदहवें वित्त आयोग में रखे गए थे, उन्हें पंद्रहवें वित्त आयोग के कार्य के लिए रख लिया जाए। किसी भी हाल में उनकी नौकरी नहीं जाए। बता दें, सूत्रों का कहना है कि संविदा कर्मियों के मामले में सरकार नई बहाली के पक्ष में नहीं है। मंत्री ने भी स्पष्ट किया है कि नई बहाली करनी होती तो इतना इंतजार नहीं होता, बल्कि भारत सरकार के पत्र आने के बाद ही इस पर कार्रवाई हो जाती। मिशन वन मिलियन स्माइल्स के तहत रांची के नौ गांवों में गर्म कपड़े का किया वितरण। मकर संक्रांति पर्व के उपलक्ष्य में मिशन वन मिलियन स्माइल्स के तहत कांके प्रखंड के आठ गांवों में, जबकि नामकुम के ललखंटा पंचायत के गांव खरसीदाग के विभिन्न जरूरतमंदों को गर्म कपड़े उपलब्ध कराए गए, जहां कांके ब्लॉक के उक्त गांवों के 300 जरूरतमंदों को अनीता गर्ल्स हाई स्कूल परिसर में एकत्रित कर सामूहिक रूप से कंबलों का वितरण किया गया। ओरमांझी हत्याकांड फास्ट ट्रैक कोर्ट से सजा दिलाएगी रांची पुलिस। रांची के ओरमांझी में गला काटकर की गई सूफिया की हत्या मामले में पुलिस ने खुलासा करते हुए आरोपित को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, अब पुलिस हत्या के आरोपियों को सजा दिलाने की दिशा में काम कर रही है। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने कहा कि पुलिस और मजबूत साक्ष्य कोर्ट को उपलब्ध कराएगी। इसके अलावा फास्ट ट्रैक कोर्ट से सुनवाई के लिए कोर्ट से अनुरोध करेगी। इस मामले में अनुसंधान की हर बारीकियों को ध्यान में रखकर अनुसंधान किया जा रहा है। प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों को सबसे पहले लगे टीका, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देश में कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण अभियान पर कहा कि सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों को टीका लगना चाहिए। वे शुक्रवार को एक निजी चैनल में बातचीत कर रहे थे। सीएम ने कहा, जो जिम्मेदारी पदों पर बैठे हैं उन्हें पहले टीका लगाना चाहिए, क्योंकि जो चीजें हमारे स्वास्थ्यकर्मियों पर लागू होती है वह हम पर भी लागू होती है। इसलिए पहले हम जैसे लोगों को आगे आने चाहिए, तभी लोगों को टीकाकरण पर विश्वास भी होगा। धन्यवाद।